हेलो मित्रों, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, गुड मॉर्निंग। आप सभी का स्वागत है आप सभी के चैनल पर। ब्रेकिंग न्यूज़ है, NEET नहीं होगा 26 जुलाई को, NEET Postpone होना तय। ऐसा क्यों बोल रहे हैं आपको इस वीडियो में बताएंगे। उससे पहले अगर आप सभी ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो अभी की अभी सब्सक्राइब करें, उसके बाद बेल बटन को ज़रूर दबा दें। और जो भी स्टूडेंट्स चाहते हैं कि NEET Postpone हो वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो चलिए देखते हैं। तो दोस्तों आप सभी जानते हैं NIOS National Institute of Open Schooling ने जो है एग्ज़ाम की डेट शीट जारी कर दी है। यहाँ पर जो है आप डेट शीट देख रहे हैं और आप सभी जानते हैं जो जेई का एग्ज़ाम आपका है वो कब होना है, 18 से 23 जुलाई। और जो NEET का एग्ज़ाम है वो कब होना है, वो होना है 26 जुलाई। लेकिन दोस्तों ये डेट जो है क्लैश कर रही है। यहाँ पर आप देख सकते हैं 18 जुलाई, 20 जुलाई, 21 जुलाई और 22 व 23 जुलाई को NIOS के एग्ज़ाम्स दिए गए हैं। इसका मतलब है कि NEET जो जेई का एग्ज़ाम है आपका वो डेट यहाँ पर क्लैश कर रही है। जो NEET का एग्ज़ाम है जो बहुत बड़े लेवल का एग्ज़ाम है जो आपका 26 जुलाई को होना है, तो 26 जुलाई के नेक्स्ट दिन ही 27 जुलाई को आपका NIOS का एग्ज़ाम है। तो यहाँ पर भी दोस्तों आप सभी जानते हैं NEET के एग्ज़ाम के लिए सेंटर काफ़ी बार दूर दूर भी दिए जाते हैं और स्ट्रेस वाला एग्ज़ाम है तो एक या दो दिन आगे पीछे वाले फ्री चाहिए होते हैं। तो यहाँ पर भी जो है यहाँ पर समस्या बन गया है। तो दोस्तों आपके जो है NEET व जेई के एग्ज़ाम की डेट जो है वो बदलनी पड़ेगी, NEET के एग्ज़ाम की और जेई के एग्ज़ाम की। और काफ़ी स्टूडेंट्स का मानना भी यही है कि ये जो आपकी एग्ज़ाम डेट दी गई है NEET व जेई की, ये सिर्फ आपको इसलिए बताई गई है कि एग्ज़ाम होंगे, ऐसा नहीं है कि आप पढ़ाई छोड़ दें, जिससे कि बच्चे पढ़ाई करते रहें, तो इसलिए एग्ज़ाम डेट दी गई है। और अब तो ये लग रहा है कि NIOS की डेट चेंज नहीं होने वाली है, ना कभी होती है, तो NEET व जेई की एग्ज़ाम डेट को चेंज करना पड़ेगा और पोस्टपोन करना पड़ेगा। और वैसे भी देखा जाए तो कोरोना के केसेस जो है दिन प्रतिदिन बढ़ते ही जा रहे हैं। हालांकि इंडिया की रिकवरी रेट जो है 48% ज़रूर है, लेकिन जो दिन प्रतिदिन केसेस बढ़ रहे हैं वो काफ़ी ज़्यादा हैं, जिसको देखते हुए यही लग रहा है कि आपका एग्ज़ाम पोस्टपोन होना तय है। बाकी अभी के लिए आपको तैयारी जो एग्ज़ाम डेट दी गई है उसी को लेकर करनी है, लेकिन पोस्टपोन होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं। अब जैसे ही कोई ऑफिशियल नोटिस आता है वेबसाइट के ऊपर तो आपको ज़रूर बताएंगे। तो आपको अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना ज़रूरी है और कमेंट करके अपना प्यार दिखाना ज़रूरी है और वीडियो को शेयर तो आपने कर ही दिया होगा। तो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। Thank you.